किडनी डैमेज में क्या संकेत आते हैं, किसी किडनी ख़राब हो रही है तो उसमें किस तरीके से लक्षण आते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि अगर किडनी डैमेज में लक्षण का इंतज़ार करेंगे तब तक किडनी डैमेज बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो कभी भी अगर रिस्क फैक्टर है किडनी डैमेज से संबंधित, जैसे किसी को डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, दवाई लंबे समय से चल रही है, कुछ तरह के इन्फेक्शन है या स्टोन है, किडनी के आसपास दर्द रहता है, तो आपको जांचों के द्वारा ही पहले पता करना चाहिए। किडनी डैमेज में लक्षण बहुत लेट आते हैं। किडनी डैमेज में अगर किडनी 50% से ज़्यादा डैमेज हो जाए, कुछ केसेस में 60%, 70%, वो भी दोनों किडनी डैमेज हो जाती है तब लक्षण आते हैं। तो लक्षण अगर किसी को किडनी डैमेज में आ रहा है तब तक फिर बहुत देर हो जाती है। बहरहाल अगर लक्षण की बात करें क्या लक्षण आता है, तो ज़्यादातर केसेस में होता क्या है कि जो किडनी डैमेज में चूँकि किडनी यूरिया क्रिएटिनिन को बाहर नहीं निकाल पाती, टॉक्सिक प्रोडक्ट को बाहर नहीं निकाल पाती, तो शरीर में पानी भरने लगता है। तो हाथ पाँव में सूजन हो जाती है, चेहरे के आसपास सूजन हो जाती है, आँख के आसपास सूजन हो जाती है। तो शरीर में पानी भरने के कारण हाथ पाँव में सूजन हो जाना और चेहरे पे सूजन होना एक प्रमुख लक्षण आता है। इसके अलावा किडनी डैमेज में पेशेंट का हीमोग्लोबिन कम होने लगता है, क्योंकि हीमोग्लोबिन बनने के लिए एक हार्मोन चाहिए एरिथ्रोपोइटिन, जो कि किडनी बनाता है। उससे हीमोग्लोबिन कम होने से पेशेंट में थकान या सांस लेने की समस्या, घबराहट, चिड़चिड़ापन ये आता है। इसके अलावा किडनी डैमेज में अगर स्टोन की वजह से किडनी डैमेज है, कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है, रास्ते में कोई रुकावट हो रही है, तो दर्द हो सकता है। तो किडनी जो फ्लैंक एरिया होता है कमर के पीछे की तरफ, वहाँ पे दर्द हो सकता है। तो ये हमेशा आप ध्यान रखना है कि तभी दर्द होता है जब किडनी में कोई ऑब्स्ट्रक्शन वाली समस्या है। नॉर्मल केसेस में दर्द नहीं होता, बहरहाल हो सकता है लक्षणों में एक ये भी आता है। और किडनी डैमेज हो रही है तो यूरिन में बदलाव आता है। यूरिन या तो कम आएगा, कई बार कुछ लोगों को ज़्यादा आता है, कुछ लोगों को यूटीआई होता है, किडनी में इन्फेक्शन हो जाता है, तो पेशाब के साथ दर्द का होना, दुर्गंध का आना, कलर का बदलाव होना, कभी हल्के कलर की हो जाती है, अगर ज़्यादा यूरिन हो रही है तो हल्के कलर की होगी, डार्क कंसनट्रेटेड यूरिन होगी तो येलो कलर की होगी, थोड़ा ब्राउन कलर की हो जाएगी, यूरिन के अंदर आरबीसी आने से रेड कलर की हो सकती है। तो यूरिन की जो फ्रीक्वेंसी है उसमें भी बदलाव हो सकता है, ज़्यादा बार भी मरीज जा सकते हैं, कुछ लोगों की नहीं भी उतरेगी, तो पेशाब में भी बदलाव आ सकता है। तो ये कुछ प्रमुख लक्षण हैं जो किडनी पेशेंट्स में आते हैं। और फिर लंबे समय में चूँकि जब यूरिया क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ता है तो उस समय फिर पेशेंट को उल्टी आना, भूख नहीं लगना, भूख नहीं लगने से उसका जो वज़न है वो कम होने लगता है, और फिर यूरिया क्रिएटिनिन ज़्यादा बढ़ने से दिमाग के ऊपर भी असर डालता है। तो इस तरीके के लक्षण आते हैं वो अगर किडनी डैमेज होता है। लेकिन अगर किसी को लक्षण आने लगा तो इसका मतलब है कि ऑलरेडी किडनी काफ़ी ख़राब हो गई है। तो स्पेशली ऐसे लोग जिनको डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन दो बीमारियां हैं, वो इन चीज़ों का ज़रूर ध्यान रखें, बीच बीच में अपनी किडनी की जांच कराते रहें, सिर्फ लक्षण के भरोसे ना रहें। जैसा कि मैंने बताया कि शरीर में दो किडनी होती हैं, दाएं बाएं दोनों काम करती रहती हैं, उनमें डैमेज होता भी रहता है, फिर भी वो अपना काम कर पाती हैं, फिल्ट्रेशन का काम कर पाती हैं।
टॉक्सिक प्रोडक्ट को निकाल पाती, इसलिए शुरुआत में किडनी डैमेज में कोई लक्षण नहीं आता। जो बाकी की बीमारियां हैं उनमें लक्षण आ भी जाता है, बाकी के आर्गन जब ख़राब होते हैं, लेकिन किडनी के साथ ऐसा नहीं है। और इसमें इम्पॉर्टेंट ये है कि हम जो टेस्टिंग भी करते हैं, यूरिया क्रिएटिनिन की जैसे टेस्टिंग है, वो शुरुआती किडनी डैमेज में यूरिया क्रिएटिनिन भी नहीं बढ़ता, क्योंकि किडनी तो अपना काम कर ही लेती है। इसलिए इसको पहचानना बड़ा मुश्किल रहता है किडनी डैमेज को शुरुआत की स्टेज में। जब तक ये लक्षण आते हैं तब तक काफ़ी देर हो चुकी रहती है। इसलिए हमेशा ये बोला जाता है कि ज़्यादा टेस्ट पे ज़्यादा ध्यान दिया जाए। अगर टेस्ट समय समय पे कराते रहेंगे तो उससे ज़्यादा अच्छे से पकड़ में आती है। बहरहाल ये किडनी डैमेज के मैंने कुछ संकेत बताए हैं, इन पे आप ध्यान रखेंगे तो किडनी डैमेज से बच पाएंगे। Thank you.